तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? मेरा नाम है इम्तियाज और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel Technos bike vlog. तो आज मेरे पास K T M R C two hundred bike और इस बाइक में प्रॉब्लम है बैटरी चार्जिंग की। इस बाइक की बैटरी चार्ज नहीं हो रही, तो क्या प्रॉब्लम आप लोगों को सारी जानकारी देंगे। तो आप लोग वीडियो को फुल देखना और आप लोगों को मैं एक एक सटीक देसी तरीका बताऊंगा किस तरीके से आप लोग इसे सही कर सकते हो। तो आप लोग वीडियो को फुल ही देखना। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले आप लोगों को इसकी जो बैटरी है वो दिखाता हूँ। तो मैंने इस बाइक का साइड का पैनल दोनों खोल दिया है, इस साइड वाला भी खोल दिया है और उस साइड वाला भी खोल दिया है। अब यहाँ पे हमारा मल्टीमीटर काम आएगा। सबसे पहले आप लोगों को ये मल्टीमीटर से मैं बैटरी दिखा देता हूँ कितनी हमारी बैटरी चार्ज है। यहाँ पे बीस पे सेट करना है मल्टीमीटर को, और अब हम ये प्लस वाली जो है, माइनस तो मेरी लगी हुई है, प्लस लगा देना है। कितनी बता रहा, बारह पॉइंट अड़तालीस, मतलब हमारी जो बैटरी है फुल चार्ज है, बारह पॉइंट अड़तालीस बैटरी फुल चार्ज है। तो मैं इसे इसमें टाइट कर देता हूँ, इसे इसे टाइट कर देता हूँ। यहाँ पे हमने वायर को, मल्टीमीटर के दोनों वायर को टाइट कर दिया, अटैच कर दिया। बारह पैंतालीस छियालीस दिखा रहा है, बैटरी हमारी फुल चार्ज है। अब हम जैसे ही बाइक को स्टार्ट करेंगे इसे तेरह चौदह चला जाना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए। चाबी को ऑन किया, अब बाइक को स्टार्ट करते हैं। न्यूट्रल लाइट जल रही है, ये हमारी बाइक स्टार्ट हो गई है। बाइक स्टार्ट हो गई है। अभी कितना बता रहा है, ग्यारह नब्बे, कम हो गया। रेस देते हैं तो ये बारह तक चला जाएगा। ये देखो, उसके बाद ये वापस से कम हो जाता है। तो यही प्रॉब्लम है, बैटरी चार्ज नहीं हो रही। जैसे हम हमारी बाइक स्टार्ट हुई थी इसे तेरह तक चौदह तक चला जाना चाहिए इस मीटर को, बट देखा आप लोगों ने बैटरी इसकी चार्ज नहीं हो रही। जैसे स्टार्ट करते हैं और कम हो जाती है, तो चार्जिंग नहीं हो रही। तो इसी की प्रॉब्लम सही करना है। चलो आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। यहाँ पे हमारा चार्जर लगा हुआ है, बैटरी चार्जर इस जगह पे लगा हुआ है। इसकी जो वायर है हमको उस साइड से निकालना पड़ेगा। तो चलो इस साइड में आते हैं और इस साइड में आप लोगों को दिखाते हैं। यहाँ पे इसका कपलर जो है वो ये है, ये है हमारा जो बैटरी चार्जर था उसका जो कपलर है वो यहाँ पे है। तो इसे हम निकाल लेते हैं पहले। ये हमारी जो कॉयल प्लेट की वायर है उसी की है। ये कपलर जो है, ये वाला जो कपलर है ये कॉयल प्लेट से आया हुआ हमारा मैग्नेट से सीधा यहाँ से, ये जो यहाँ से जो जो वायर दिख रही है ये वाली सीधा यहाँ पे आई है। ये हमारा चार्जर का है और ये हमारा मैग्नेट कॉयल की है। तो यहीं पे हमको चेक करना, एक होल्डर लेना है। देखो मैं देसी तरीका आप लोगों को बताऊंगा, इस तरीके से आप लोग चेक कर सकते हो इसकी कॉयल प्लेट सही है या चार्जर खराब है। तो चलो हम क्या करते हैं, इसे इसमें और इसमें अटैच करते हैं। और यहाँ पे हमारा होल्डर रखा हुआ है। अब हम बाइक में सेल्फ मारते हैं। जैसे ही सेल्फ मारेंगे ये बल्ब जलना चाहिए।
जलना चाहिए। देखो स्टार्ट हो गई, जल रहा है, फुल जल रहा है, फुल तेज जल रहा था ना। तो अभी एक कॉइल हमारी सही है, अभी दूसरी वाली चेक करते हैं। मतलब जो हमारी एक तरफ से तो सही बता रहा है, अब इधर इधर लगा के देखते हैं। इसको क्या करना है, इसको इधर लगा देना है। ये वाली वायर को हम इधर करते थे। एक तरफ से हमने चेक कर लिया, अभी एक तरफ बाकी है, इधर और इधर। अब हम बाइक को स्टार्ट करेंगे, वैसे ही तेज जलना चाहिए। यहाँ पे चलो बाइक को स्टार्ट करते हैं, किल स्विच ऑन नहीं है, चलो बाइक को स्टार्ट करते हैं। जैसे पहले जल रहा था वैसे ही इसमें भी जलना चाहिए। अभी ये देखो बिल्कुल स्लो जल रहा है, ये देखो इतना जल रहा है। और जब हमने उसमें अटैच किया था तो ये फुल जल रहा था। तो इसका मतलब क्या है आप लोगों को बताता हूँ। इसकी जो कॉइल प्लेट है वो खराब हो गई है। यहाँ पे चाबी को बंद करते हैं। देखो इस वाली वायर, इस वाली लाइन में जब हमने, इससे मैं निकाल देता हूँ फिर आप लोगों को समझाता हूँ। इस वाली लाइन से हमने चेक किया, बिल्कुल सही था, लेकिन जब इसमें और इसमें चेक किया तो हमारा बल्ब स्लो जल रहा था। इसका मतलब ये है कि इसकी जो कॉइल प्लेट है, कॉइल प्लेट में कोई प्रॉब्लम है। तो चलो इसकी कॉइल प्लेट निकालते हैं बाहर और प्रॉब्लम आप लोगों को दिखाते हैं। चेक तो कैसे करना है वो तो आप लोग जान ही गए हो, बाकी हम खोलते हैं अब इसे। तो हमने यहाँ पे जो है कॉइल प्लेट की जो कॉइल प्लेट जो है वो हमने खोल दिया है और यहाँ पे हमने नीचे डब्बा रख दिया है खाली, ताकि हमारा ऑयल उसी में गिरे। ताकि यहाँ से हम वायर को अलग करते हैं। यहाँ पे डबल वायर होती है, एक सेंसर की वायर अंदर जाती है। तो हमको क्या करना है, यहाँ से हमको जो कॉइल प्लेट की वायर है उसे निकालना है। यहाँ पे एक पट्टी वो होता है, लॉक जैसी रहती है जिसे हम टाई बेल्ट बोलते हैं, वो लगा होता है। तो उसे मैं निकाल लेता हूँ। उसके बाद इसकी कॉइल प्लेट पूरी बाहर निकालता हूँ। तो यहाँ से हम कॉइल प्लेट को पूरी खींचते हैं और बाहर निकालते हैं। ये देखो अब प्रॉब्लम आप लोगों को दिख गई होगी शायद। ये देखो ये कॉइल प्लेट हमने कंप्लीट जो है इसकी निकाल ली है। अब यहाँ से एक कॉइल जली हुई है, ये ये देखो ये ब्रेक है, ये देखो। तो चेक कैसे करना आप लोगों को सेम इसी तरीके से चेक करके देख लेना आपकी कॉइल प्लेट अच्छी है या खराब है। वो मैं बाद में भी चेक करा के आप लोगों को दिखाऊंगा। अभी मैं क्या करता हूँ, ये वाली जो कॉइल है ये पूरी डैमेज हो चुकी है, आप लोग भी देख सकते हो। एक कॉइल हमारी पूरी खराब हो गई, मतलब एक तरफ की लाइन हमारी सही बता रही थी, लेकिन जब दूसरी वाली लाइन थी वो खराब थी, वो स्लो जल रहा था, और जो पहले हमने लगाया था वो तेज जल रहा था, बल्ब जो होल्डर हमने लगाया था वो तेज जल रहा था। तो अभी इस कॉइल को हम पूरी खोल के और फिर आप लोगों को बाहर निकाल के दिखाते हैं। यहाँ पे एक पट्टी और रबर दो जगह ये फंसी होती है, इसे निकाल लेना। उसके बाद आपकी जो कॉइल प्लेट है वो बाहर निकल जाएगी। तो चलो हम इसकी कॉइल प्लेट बाहर निकाल चुके हैं। ये इसकी कॉइल प्लेट और ये यहाँ पे जली हुई है। एक तरफ से सही बता रही थी और एक तरफ से बिल्कुल स्लो मतलब खराब बता रही थी। तो यहाँ पे एक ही जली हुई है ये। तो क्या करेंगे, हम नई कॉइल प्लेट इसमें लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे ये चलने वाली है नहीं। तो इसे हम करते हैं चेंज, नई कॉइल प्लेट लेते हैं, आप लोगों को इसकी एम आर पी बताते हैं और फिटिंग कैसे करना है वो बताते हैं। तो इसे मैं निकाल लेता हूं पहले। ये देखो भाई साहब, यहाँ से ये पूरी ख़त्म हो चुकी है, मतलब एक कॉयल हमारी पूरी तरीके से जल चुकी है। इस वजह से हमारी बैटरी चार्जिंग नहीं हो रही थी, प्रॉब्लम यही थी। तो चलो नई लेते हैं। ये है नई जो ओरिजिनल K T M की कॉयल प्लेट। इसकी प्राइस दिखा देता हूँ आप लोगों को, इसका पार्ट नंबर दिखा देता हूँ। ये देखो प्राइस है और पार्ट नंबर सारा कुछ इसमें लिखा हुआ है। अब देख लिया आप लोगों ने। चलो इसकी जो कॉयल है वो बाहर निकालते हैं हम। ये हमारी ओरिजिनल कॉयल प्लेट जो K T M R C two hundred की ही है। तो चलो इसे हम फिटिंग करते हैं। ये नई वाली ये रही और इसकी सॉकेट भी तीन है, बरोबर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। K T M का ओरिजिनल डब्बा है, देख सकते हो आप लोग। ये देखो, तो इसे हम रखते हैं और कॉयल प्लेट को फिटिंग करते हैं अब। तो चलो फिटिंग कैसे करना है वो बताते हैं। इसको क्या करना है, इस तरीके से फिटिंग करना है। यहाँ पे ये देखो, ये वायर जो नीचे की तरफ रखना है, इस तरीके से यहाँ पे बैठाना है, इस तरीके से बैठा देना है। यहाँ पे मैं बैठा लेता हूँ और उसके बाद इसके जो बोल्ट हैं वो लगा के हम करते हैं टाइट। यहाँ पे इसे थोड़ा सा घुमाएंगे तो इसका होल जो है वो मैच हो जाएगा। तो चलो मैच कराते हैं। ये हो गया, थोड़ा सा एक मिनट बैठ जाएगी, आराम से बैठ जाएगी। नई है इस वजह से प्रॉब्लम थोड़ी करेगी, बट बैठ जाएगी। अब इसके बाद इसके जो तीन बोल्ट हैं एलंकी वाले वो पहले टाइट करते हैं हम। इसका होल मिला लेना है, उसके बाद टाइट कर देना है। थोड़ा मैं घुमा के इसे मैच करा लेता हूँ। ये देखो मैच हो गया। अब हम इन तीनों बोल्ट को टाइट कर देंगे। हमारी कॉयल प्लेट टाइट हो गई, एलंकी बोल्ट जो थे तीनों वो हमने टाइट कर दिए। ये देखो फिटिंग हो गई है। अब इसकी जो ये वाली गरारी है सेल्फ वाली, इसे हम यहाँ पे बैठा देते हैं सेल्फ में, क्योंकि हमको इसे यहाँ पे बैठा देना है। ये निकल गई थी, इसे हमको पहले बैठाना है, उसके बाद कॉयल प्लेट का कवर लगाना है। यहाँ पे इसे इस तरीके से बैठा लेना है, मैच करा देना, मिला के बैठा लेना। गरारी हमारी बैठ चुकी है। और अभी जो इसकी पट्टी बाकी है कॉयल प्लेट वाली वो लगा लेते हैं। ये यहाँ पे एक पट्टी लगी होती है ब्रैकेट जैसी, ये यहाँ पे आठ नंबर के बोल्ट से टाइट रहती है। तो इसे हम बैठा लेते हैं, इसे भी, और यहाँ पे रबर को भी इस इस जगह पे बैठा लेते हैं। इस तरीके से बैठा लेंगे। उसके बाद इसकी जो ब्रैकेट पट्टी है वो लगा के यहाँ पे करेंगे टाइट। तो चलो इसे हम बैठा के टाइट कर लेते हैं अब। तो यहाँ पे हमारी कॉयल प्लेट फिटिंग हो चुकी है। अब हम चेम्बर को मैग्नेट में फिटिंग कर देते हैं और उसके बाद इसके जो सारे बोल्ट वगैरह हैं वो लगा के टाइट कर लेते हैं। बाकी कॉयल प्लेट कितनी की थी वो आप लोगों ने देखा, उसकी एम आर पी मैंने दिखाई कि कॉयल प्लेट कितने की है इस बाइक की।
बाकी अभी यहाँ पे इसे हम टाइट कर लेते हैं, उसके बाद चेक करते हैं पहले और फिर लगाएंगे चार्जर में। तो पहले सारे बोल्ट टाइट कर लेते हैं। मैग्नेट कवर के सारे बोल्ट हमने कर दिए टाइट, यहाँ का काम हो गया हमारा कंप्लीट। और अब इस वाली वायर में हम चेक करेंगे होल्डर लगा के, ताकि आप लोगों का अभी कंफ्यूजन होगी कि हमने पहले चेक करवाया था और बाद में क्यों नहीं करवाया। तो यहाँ पे हम अभी भी चेक करवाएंगे, पुराने वाली कॉइल प्लेट में चेक करवाया था, न्यू वाले में भी चेक करवाएंगे। तो चलो होल्डर लेते हैं ताकि आपका जो कंफ्यूजन है वो पूरी तरीके से खत्म हो जाए। ये होल्डर लिया, एक एक वायर ज्वाइन करते हैं। वायर हमारी ज्वाइंट हो गई है, बल्ब होल्डर यहाँ पे रखा हुआ है और चाबी को ऑन करते हैं और बाइक को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे न्यूट्रल है बाइक, देखो ये हमने स्टार्ट किया, हमारा बल्ब जल रहा है, फुल फुल जल रहा है। और अब ये वाली वायर निकाल के यहाँ पे अटैच करते हैं। इसमें स्लो जल रहा था जो पुरानी वाली थी, इसमें चेक करवाते हैं आप लोगों को। ये बल्ब तेज जलना चाहिए दोनों में। ये देखो जला और फ्यूज हो गया, तेज जला था फ्यूज हो गया। तो अभी क्या करते हैं, वापस से आप लोगों को ये बल्ब जो है ये फ्यूज हो चुका है, ये देखो ये फ्यूज हो चुका है। दूसरा बल्ब लेते हैं और इसमें लगाते हैं। आप लोगों को पूरा कंफ्यूजन जो है वो खत्म करना है मुझे। तो यहाँ पे वायर को हम लगे रहने देते हैं, इसका बल्ब जो है बल्ब दूसरा चेंज करके आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखो ये बल्ब जो है फ्यूज हो चुका है, जैसे हमने हमारी बाइक चालू हुई ये फ्यूज हो गया। तो नया बल्ब लेते हैं, दूसरा लगा के देखते हैं इसमें। चलो रेड वाला लगा के देखते हैं। यहाँ पे हमारा होल्डर में इसे हम अटैच कर लेते हैं। नया बल्ब हमने लगा दिया होल्डर में। अब आप लोगों को चेक करवाते हैं। देखो वायर हमारी सेम लगी हुई है, ये देखो इसमें और इसमें हमने चेक कर लिया, इसमें और इसमें बाकी है, बाकी बल्ब तेज जलना चाहिए। इधर हमने चेक कर लिया था, इधर चेक करना बाकी है, जला था उधर भी। बाइक को स्टार्ट करते हैं और आप लोग देखना वायर जॉइंट है, ये देखो दोनों तरफ से तेज जल रहा है। तो अभी जो आपका कंफ्यूजन था वो खत्म हो गया होगा, क्योंकि आप लोगों ने देखा दोनों साइड से हमारे जो बल्ब हैं बिल्कुल तेज जल रहा है। पहले क्या था, इधर से तेज जल रहा था एक तरफ से और दूसरी तरफ से लगाते थे तो बहुत स्लो जल रहा था। उस समय हमको क्या पता चला कि हमारी कॉइल प्लेट खराब है। तो इस तरीके से आप लोग भी चेक कर सकते हो। अगर ऐसी बैटरी की प्रॉब्लम आप लोगों के पास आती है कि बैटरी चार्ज नहीं हो रही, तो आप लोगों को सबसे पहले कॉइल प्लेट ये जरूर चेक कर लेना है। कैसे चेक करना वो आप लोगों को मैंने देसी जुगाड़ बताया, बिल्कुल देसी तरीके से आप लोग इसे चेक कर सकते हो। बाकी अब हम करते हैं इसे अटैच यहाँ पे चार्जर में। देखो चार्जर में हमने अटैच कर दिया है कॉइल प्लेट की वायर को। अब हम आप लोगों को बैटरी दिखाते हैं इसकी चार्ज हो रही या नहीं हो रही। अभी भी सेम वैसे ही प्रॉब्लम है क्या? तो चलो यहाँ पे बीस पे सेट करते हैं और वायर हमारी दोनों जॉइंट है, देखो बारह पॉइंट छत्तीस दिखा रहा है। और अब बाइक को स्टार्ट करेंगे, देखना बारह से ये तेरह चौदह चला जाएगा। देखना आप लोग, स्टार्ट करते हैं।
ये देखो स्टार्ट किया, तेरह चला गया। ये देखो पहले ग्यारह आ जाता था और रेस देते हैं ये चौदह तक जाएगा। ये देखो चौदह तक गया। तो अभी जो प्रॉब्लम थी, जो कंफ्यूजन थी, वो आप लोगों को खत्म हो गई होगी आप लोगों की। देखो चौदह तक चला जा रहा है और पहले जब हम चेक कर रहे थे तो ये ग्यारह और घट जा रहा था। अभी जैसे ही स्टार्ट करते हैं ये तेरह चौदह चला जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो बैटरी है वो चार्ज होने लगी है। ये देखो बाइक को स्टार्ट करेंगे और इसका जो मीटर है वो तुरंत बढ़ जाएगा। ये देखो बारह से तेरह चला गया, इसको रेस देंगे तो चौदह तक चला जाएगा। तो हमारी जो प्रॉब्लम थी वो थी कॉयल प्लेट से। ये देखो रेस दे रहे हैं चौदह तक, बैटरी इसकी फुल चार्ज हो रही है, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। और प्रॉब्लम जो भी थी वो खत्म हो गई। आप लोगों को सारी जानकारी मैंने दी किस तरीके से आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। बाकी ये वीडियो कैसी रही आप लोग मुझे कमेंट्स करके जरूर बता देना। और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। बाकी हम सारा कुछ फिटिंग कर देते हैं और जो प्रॉब्लम थी बैटरी चार्जिंग की इस बाइक में वो पूरी तरीके से इस कॉइल से खत्म हो गई है। तो वीडियो को करते हैं एंड, मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स्ट और बेस्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना जरूर और चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।